पहला क्वेश्चन है, कार्बन डेटिंग विधि किसकी आयु निर्धारित करने के लिए अपनाई जाती है? तो जीवाश्मों की आयु, यानी जीवाश्म की आयु का निर्धारण करने के लिए कार्बन डेटिंग विधि जो है उपयोग में लाया जाता है। अत्यधिक शराब का सेवन करने से शरीर का कौन सा अंग विशेष रूप से प्रभावित होता है? तो अत्यधिक शराब के सेवन करने से यकृत यानी कि लीवर जो है प्रभावित होता है। शरीर में रक्त बैंक का काम कौन सा अंग करता है? तो स्प्लीन यानी तिल्ली। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो क्वांटासोम। शरीर में रक्त की सफेद कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है? यानी शरीर में जो है जो डब्ल्यूबीसी पाया जाता है रक्त में, उसका मुख्य कार्य क्या होता है? तो वो जो है एंटीबॉडी का कार्य करता है और शरीर को बीमारियों से बचाता है। मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? यानी उसका हृदय कितने चैम्बर में बटा होता है? तो मछली का हृदय जो है दो चैम्बर में बटा होता है। मानव शरीर में रक्त से अवांछनीय पदार्थ को पृथक करने का कार्य कौन सा अंग करता है? यानी शरीर में जो रक्त है उससे बेकार पदार्थों को कौन सा अंग अलग करता है? हानिकारक पदार्थों को कौन सा अंग अलग करता है? तो वृक्क यानी किडनी। चालीस वर्ष पूरे हो जाने पर चर्चित अप्सरा क्या है? तो न्यूक्लियर रिएक्टर है, यानी अप्सरा एक न्यूक्लियर रिएक्टर है। डायनेमो का कार्य क्या है? तो डायनेमो जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। पीस ब्लेंडी यानी पीस ब्लेंड से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया गया था? तो रेडियम जो है प्राप्त हुआ था इससे। गिरगिट की त्वचा में रंग बदलने का कारण क्या है? तो जो है उसकी त्वचा में मेलेनोफोर नामक असंख्य रंग द्रव्य कोशिकाएं उपस्थित होती है। तो मेलेनोफोर नामक जो है उसकी त्वचा में असंख्य रंग द्रव्य कोशिकाएं पाई जाती है, जिसके कारण जो है गिरगिट अपने रंग को बदल सकता है। प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो सेलुलोज।
समुद्र के किनारे उगने वाले वृक्षों में वार्षिक वलय क्यों नहीं होते हैं? तो समुद्र के किनारे जो भी वृक्ष उगते हैं उसमें जलवायु में स्पष्ट भिन्नता नहीं होती है, जिसके कारण जो है उसके वार्षिक वलय जो है वृक्षों में नहीं पाया जाता है। यानी वार्षिक वलय तभी बनता है जब मौसम चेंज हो, मौसम परिवर्तन हो, अलग-अलग प्रकार का मौसम होने के वजह से जो है वृक्षों में प्रत्येक साल जो है एक वार्षिक वलय बनता है। लेकिन जो है समुद्र के किनारे जो है मौसम और जलवायु में अधिक भिन्नता नहीं होने के कारण जो है एक समान मौसम रहता है और जिसके वजह से जो है वार्षिक वलय नहीं बन पाता है। वृद्धावस्था का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो इसका अध्ययन जो है जेरेंटोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। वृद्धावस्था का अध्ययन जो है जेरेंटोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। अगला प्रश्न है, डोलोमाइट किसका अयस्क है? तो यह जो है कैल्शियम का अयस्क होता है। डोलोमाइट कैल्शियम का अयस्क है। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो जितने सारे खट्टे फल होते हैं सभी में विटामिन सी पाया जाता है, यानी साइट्रिक एसिड। ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो ध्वनि की तीव्रता जो मापा जाता है तो ऑडियोमीटर से मापा जाता है। दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है? यानी दूध जो खट्टा हो जाता है वो जीवाणु के द्वारा होता है, यानी बैक्टीरिया के द्वारा। श्वेत प्रकाश के वर्णक्रम यानी जो स्पेक्ट्रम में प्रिज्म द्वारा सर्वाधिक विचलित होने वाला कौन सा रंग है? तो सबसे अधिक विचलित होने वाला जो रंग होता है वो होता है बैंगनी रंग, और सबसे कम विचलित होने वाला जो रंग होता है वो होता है लाल रंग। रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक क्या होता है? तो उसमें जो प्रशीतक का कार्य करता है वो फ्रीऑन गैस करता है। दूध से दही बनने में दूध से दही बनाने में कौन सा बैक्टीरिया सहायक होता है? तो दूध से दही बनाने में लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया जो है सहायक होता है। किस अंग के कार्य न करने पर डायलिसिस किया जाता है? तो वृक्क यानी जिसका किडनी खराब हो जाता है उसको जो है डायलिसिस किया जाता है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो सबसे बड़ा भाग जो होता है वो परमस्तिष्क यानी कि सेरिब्रम होता है। राइफल चलाने पर लगने वाला झटका किसके संरक्षण का उदाहरण है? तो यह जो है रेखीय संवेग संरक्षण का उदाहरण है। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जीन का संश्लेषण करने वाला वैज्ञानिक कौन था? तो प्रयोगशाला में जो कृत्रिम रूप से जीन जो बनाया था वो सबसे पहले हरगोविंद खुराना ने बनाया था। तो फ्रेंड्स सभी के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्द ही एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।